आज तो छोटी टीना की नींद सुबह सुबह ही खुल चुकी है। उसके दोनों भाई बहन बड़े प्यार से सो रहे हैं। और ये देखो, ये क्या, गाँव में तो बर्फबारी शुरू हो गई है। ठंडी का मौसम जो आ गया है। अरे वाह, कितना ही सुंदर लग रहा है ये सब कुछ। मुझे तो बहुत ही प्यारा लग रहा है। कहीं कोई मैं सपना तो नहीं देख रही। अरे नहीं नहीं, सच में ही ये हो रहा है। <laughs> मैंने टीवी में ही ऐसा देखा था, फ़िल्मों में होता है ना, और सब बच्चे मस्ती करते हैं ऐसे मौसम में, एक दूसरे के ऊपर गोले फेंकते हैं। ये देखो, हमारा पूरा घर ऐसा लग रहा है जैसे अंटार्कटिका बना हुआ है। वहाँ तो चारों तरफ़ बर्फ़ ही बर्फ़ नज़र आती है। बर्फ़ के गोले कैसे चमक रहे हैं और कितने सुंदर लग रहे हैं ना। और मम्मी और पापा को तो देखो, वो लोग भी पूरा बर्फ़ से ढक चुके हैं। <laughs> आज तो चमत्कार ही हो गया हमारे गाँव में। मम्मी कल ही बोल रही थी, देखो तो देखते ही देखते मेरे हाथ में कितने सारे बर्फ़ जमा हो गए हैं, कहीं मेरे हाथ भी बर्फ़ के ना हो जाए, फिर मैं अपने सारे काम कैसे करूँगी और स्कूल का होमवर्क भी कैसे बनाऊँगी। नहीं नहीं नहीं, इससे पहले कि मेरे हाथ बर्फ़ के बन जाए, इसे मैं नीचे फेंक देती हूँ। देखते ही देखते बहुत जोरों की बर्फबारी शुरू हो जाती है और ठंडी ठंडी हवाएँ भी चलने लगती है। पूरा घर चारों तरफ़ बर्फ़ से भर जाता है। उह, उह, इतनी ठंडी हवाएँ, बहुत ठंडी लग रही है। सबसे पहले जाकर स्वेटर टोपी पहन लेती हूँ, वरना मैं ही स्नोमैन नहीं बन जाऊँ, फिर सुबह उठ के कोई मुझे पहचानेगा ही नहीं। शायद मम्मा ने रूम में ही रखा है। टीना कमरे के अंदर जाकर स्वेटर टोपी निकालकर पहन लेती है और बिल्कुल रेडी हो जाती है। टीना के दोस्त बंटी और बबली टीना के घर आ जाते हैं। आज हम लोग बहुत मस्ती करेंगे, है ना दीदी? मना मत करना। अरे कहाँ हो टीना? घर में ही छिपी रहोगी या बाहर भी निकलोगी? बर्फ का मजा तो ले लो। हाँ हाँ टीना जल्दी बाहर आओ, देखो क्या हो रहा है यहाँ, जल्दी आओ। अरे <laughs> तुम लोग इतनी ठंडी में कैसे आ गए? तुम लोगों को ठंडी नहीं लग रही क्या? तुम लोग भी ना देखो तो अपने घर से निकल के आ गए हो। तुम्हारी मम्मी पिटाई तो नहीं करेंगी, बचा के आए हो ना, वरना पता चला आंटी आकर हमारी मम्मी से शिकायत लगा देंगी। डरपोक कहीं की, हर बात में डरते ही रहती है और मुझे भी ज्ञान देते रहती है। मैं तो पूरा मस्ती करने वाला हूँ। हाँ हाँ, अपनी मस्ती के चक्कर में हम लोगों को फंसा देना और डांट सुनवाना, यही तो काम है तुम्हारा। हाँ मैं नहीं बात कर रही तुमसे, जाओ जाओ बात मत करो। <laughs> उससे क्या होने वाला है मुझे? आज तो मैं जम के मस्ती करने वाला हूँ, कोई रोकने वाला भी नहीं। देखो तो सब लोग कितने गोरे बेच के सो रहे हैं।
ऐसा मौका फिर से थोड़ी आने वाला है। हाँ बिल्कुल सही बोल रहा है बंटी। टीना, चलो मस्ती करते हैं, ठीक है ना? चलो आज के लिए लड़ाई झगड़ा भूल जाओ दोनों, पूरी मस्ती करेंगे। <laughs> सही बोल रहे हो, मैं भी आ रही हूँ। और ये बोल के तीनों वहाँ मस्ती करने लगते हैं। बंटी दीदी, मैं कब से ये सोच रही हूँ कि आसमान में ऊपर जो भगवान बैठे रहते हैं उनके पास फ्रिज है क्या, जो इतना सारा बर्फ जमाते हैं और ये फुहारे बना के वो कोई मशीन से निकालते हैं क्या? मुझे तो ये समझ में ही नहीं आता कि उनकी बर्फ खत्म ही क्यों नहीं होती। हम तो आइसक्रीम खाते हैं, हमारी आइसक्रीम तुरंत खत्म हो जाती है। <laughs> तुम भी ना टीना, कैसी कैसी बातें करती हो। भगवान के पास फ्रिज कहाँ से आएगी? ये जो नदियों का पानी है वो बादल बन के आसमान में जाते हैं और फिर जोरों से बारिश होती है। कभी कभी यही बारिश बर्फ बन के धरती पे गिरते हैं। ओह, अब समझी मैं मैं तो बिल्कुल ही बुद्धू हूँ। चलो चलो चलो, अब हमें क्या करना है इन सब बातों से। हाँ हाँ हाँ, चलो सब मिलके मस्ती करते हैं। तुम लोग ना ऐसी ऐसी बातें ही करते रहा करो, बस टाइम पास करते रहना है। मैं तुम लोगों को दिखाता हूँ असली में मस्ती कैसे की जाती है। ये देखो, अभी मैं बैलगाड़ी के ऊपर से चढ़कर कैसे फिसलूंगा। ये देखो, ये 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 देखो, मैं फिसलने वाला हूँ। अरे कितना ही मजा आ रहा है, बर्फ के गोले में गिर के तो बहुत ही अच्छा लग रहा है, है ना? हाँ हाँ टीना, तुम लोग सही बोल रही हो। मैं भी आ रही हूँ। हाँ देखो बंटी, बचना बचना। अरे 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 अरे, मैं तुम्हारे ऊपर ही गिर गई। <laughs> कितना अच्छा लग रहा है तुम लोगों को ऐसी मस्ती करते हुए देख के। जूली और किट्टू बहुत प्यार से अपने बिस्तर पे सो रहे होते हैं। तभी जूली की आंख खुल जाती है। ढेर सारी बर्फबारी हो रही होती है। जूली को ये देखकर बहुत ही आश्चर्य होता है, इतनी सारी बर्फ, ओ my God, ऐसी बर्फबारी तो सिर्फ हमारे अमेरिका में ही होती है। पर ये देखो, यहाँ कितना सारा बर्फ गिरा हुआ है। अरे आप लोग अकेले मुझे छोड़ के पूरा मस्ती कर रहे हो। <laughs> हाँ, और हंस भी रहे हो। मुझे बस सोते हुए छोड़ दिया आप लोगों ने। मैं भी खेलूंगी। चलो आ जाओ, सब लोग मिल के मस्ती करते हैं। ये ओके, अब हम लोग कोई गेम खेलते हैं मिलके। आइडिया, मैं जल्दी से एक बाल्टी लेके आती हूँ और उसमें ढेर सारे बर्फ इकट्ठा करेंगे। ये गेम तो बड़ा ही मजेदार लग रहा है, मैं तो जरूर ही खेलना चाहूंगी। हाँ हाँ, मैं भी खेलूंगी। सब लोग मिलके खेलेंगे ये गेम। हाँ जल्दी से आप बाल्टी लेके आ जाओ, ठीक है ना दीदी? मुझे अच्छे से पता है मम्मा ने बाल्टी कहाँ रखी है। सुबह सुबह वो तालाब पे कपड़े धोने गई थी और बर्तन धोने, बाल्टी में भी पानी लेके आई थी। बाल्टी तालाब के पास ही पड़ी हुई होगी। हाँ ये देखो, यही बाल्टी छोड़ रखी है मम्मा ने। चलो फटाक से इसको ले लेती हूँ। और तालाब तो देखो कितना सुंदर लग रहा है। बाल्टी उठाकर जल्दी से दोस्तों के पास चलती हूँ। आ रही हूँ मैं, ला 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 ला। देखो मैं जल्दी से आ गई तुम लोगों के पास, बिल्कुल भी देर नहीं किया मैंने। फटाक से one two three and game start. देखते हैं सबसे बड़ा गोला कौन बनाता है। मैं बनाऊंगी, सबसे बड़ा गोला मेरा ही होगा। ये देखो कितना बड़ा गोला है और ये गया बाल्टी के अंदर। अब किसकी बारी है? मेरी बारी है। ये देखो मैंने कितना बड़ा गोला बनाया है, तुमसे भी बड़ी। हा हा हा। और मैं भी बाल्टी के अंदर डालता हूँ अभी से। देखो तुम लड़कियां भी ना बेवकूफ सी हो।
अरे ये देखो, ये आइस तो शायद मैं खा भी सकती हूँ, बहुत ही टेस्टी दिख रही है। थोड़ा सा तो चख ही सकती हूँ इसे, मैं छोटी बच्ची जो हूँ। <laughs> कितनी बुद्धू हो तुम। हाँ ये छोटंकी को तो बिल्कुल भी अकल नहीं है, बर्फ खा के अपना पेट खराब करेगी। ये पता नहीं कौन से गंदे पानी का बर्फ बना होता है। हाँ हाँ पहली बार तुमने अकल की बात करी है बंटी। <laughs> कहाँ से आई तुम्हें इतनी अकल? सारे बच्चे मस्ती में लगे होते हैं, तभी चारू की नींद खुल जाती है और वो बर्फ देख के आश्चर्यचकित हो जाती है। ओह ओह ओह, इतनी ठंडी, इतनी ठंडी में तो मेरा दम ही निकल जाए। मेरी कुल्फी से जम रही है, पता नहीं बच्चों ने चादर कहाँ रखी हुई है। मेरा सामान एक भी सही ढंग से रहने नहीं देते। पूरा घर तो देखो आफत आई हुई है ऐसे जैसे। ये तो शिमला बना हुआ है पूरा। क्या करूं मैं? देखो तो बच्चों को, इतनी सुबह उठ के उन्हें ठंड भी नहीं लग रही, खेले जा रहे हैं। अरे बच्चों क्या कर रहे हो तुम? हाँ सुबह से उठ के पूरा आतंक मचा रखा है, तुम लोगों को निमोनिया हो जाएगा। इतनी ठंड में सब लोग घर जाओ अपने वापस। और बंटी और बबली तुम इतनी जल्दी कैसे उठ गए? आंटी आंटी प्लीज हमें खेलने दीजिए। हाँ मम्मा हमें खेलने दो ना, देखो सब लोग मस्ती कर रहे हैं, कितना कितना ही मजा आ रहा है। हाँ हाँ आंटी आप हमें ऐसा हमेशा भगाते रहती है, प्लीज आज तो मान जाइए, कितने दिनों बाद हमारे गांव में बर्फ पड़ी है। हाँ हाँ आंटी प्लीज प्लीज हमें। अच्छा ठीक है बच्चों, तुम लोग खेल लो, मैं तो चली सोने। लेकिन हाँ बस याद रहे, थोड़ी देर और खेलना और सब लोग वापस अपने अपने घर चले जाना। तबीयत खराब हुई तो मैं डॉक्टर के पास तो ले जाने वाली हूँ नहीं, और नर्स दीदी को बुलाकर सबको इंजेक्शन लगवा दूंगी। क्या? हाँ सही सुन रहे हो मेरी बात। ये बर्फ देख के तो अपने बचपन के दिन याद आ गए। <laughs> मैं भी इन्हीं की तरह शैतानियां किया करती थी। अब बड़ी हो गई हूँ, हड्डियों में उतनी ताकत नहीं रही, जाकर थोड़ा सा आराम कर लेती हूँ। बच्चे ही हैं, कुछ नहीं होगा, थोड़ा सा शैतानी कर लेंगे तो एंजॉय करने देती हूँ। आ ओह बहुत ठंडी है, मैं तो चलो अब आराम कर लेती हूँ। किट्टू की भी नींद खुल जाती है। बर्फबारी देखकर वो बहुत खुश हो जाता है। बिस्तर से धीरे धीरे नीचे उतरकर बर्फ के गोलों में आ जाता है और खेलने लगता है। धीरे धीरे वहां से खिसकते हुए बैलगाड़ी की तरफ आगे बढ़ता है और बैलगाड़ी पे चढ़ने की कोशिश करता है। बैलगाड़ी से फिसल फिसल के वो खेलने लगता है। आ, कितना ही मजा आ रहा है ना, देखो किट्टू भी मजा कर रहा है। तभी वहां से गौरी गुजर रही होती है। ला ला ला, अं, ये क्या, सुबह सुबह मस्ती शुरू हो गई तुम लोगों की, बर्फबारी भी समझ नहीं आती।
क्या आंटी आप भी ना? हाँ आंटी, हम लोग बस थोड़ी सी मस्ती कर रहे हैं। जा रही हूँ, सारी मस्ती की खबर तुम्हारी मम्मी लोगों को दे दूँगी, फिर सारी मस्ती निकल जाएगी। ठीक है ना? जाती हूँ मैं, उधर से ही जाऊँगी बताते हुए मम्मी को। कर लो, खूब मस्ती कर लो। अरे, ये क्या? आंटी भी ना हमेशा हमारे पीछे पड़ी रहती हैं, कभी भी हम लोगों को खेलने नहीं देती। सही बात बोल रहे हो बंटी, आज तो मार पड़ेगी मम्मा से। जाता हूँ मैं तो, मुझे नहीं मार खाना मम्मी से, मैं तो निकलता हूँ। जा, इससे पहले कि आंटी हमारे घर पहुँचे, मैं दौड़ दौड़ के घर पहुँच जाऊँगा। मम्मी से पकड़ में भी नहीं आने वाला मैं। हाँ, बंटी तो बिल्कुल ही सही बोल रहा है, मैं भी निकल रही हूँ यहाँ से। ठीक है। आंटी ने मजा ही किरकिरा कर दिया बर्फबारी का। ओहो, कितनी आवाज आ रही है ना बच्चों की। और ये क्या, ये बर्फ गिर रही है क्या गांव में? मैं सपना तो नहीं देख रही। नहीं नहीं, और ये बच्चे बर्फ में क्या कर रहे हैं? तुम दोनों को बिल्कुल भी अक्ल नहीं है ना? जल्दी आओ मेरे पास। हाँ, जूली और किट्टू दोनों कब से उठे हुए हो तुम लोग? तबीयत खराब होगी तो यहाँ अच्छे डॉक्टर भी नहीं मिलने वाले तुमको। चलो चलो फटाक से आओ मेरे गोदी में, देखो तो कितनी शैतान हो गए हो। अब रोने से क्या होने वाला है? रोने से तो कोई फायदा नहीं है। मम्मा के साथ रूम में जाके सोना पड़ेगा तुम लोगों को। आंटी प्लीज प्लीज, कुछ नहीं होता, जा रही हूँ मैं इनको लेकर सोने। और हाँ टीना, तुम भी जाकर मम्मा के पास आराम कर लो बेटा, तबीयत खराब हो जाएगी आपकी। ट्विंकल अपने बच्चे को कमरे में लेकर सो जाती है। बुआ भी ना मुझे तो बस अकेले छोड़ के चली गई। अब मैं इस बर्फबारी का मजा कैसे लूं? एंजॉय तो मैं करूंगी ही, कोई रहे या ना रहे। हाँ, टीना तो अकेले ही काफी है। ये बोल के टीना मस्ती करने लगती है। तभी जोर की हवा चलने लगती है और ढेर सारी बर्फबारी होने लगती है। अचानक से टीना बर्फ के गोलों के अंदर दबने लगती है। अरे ये क्या, ये क्या, बचाओ मुझे, मेरे ऊपर ये ढेर सारे बर्फ कहाँ से आ रहे हैं? मुझे बचाओ, कोई बचाओ मुझे, मैं पूरा बर्फ में ढक चुकी हूँ। <laughs> मम्मा मम्मा, आप मेरी आवाज क्यों नहीं सुन रही? मुझे बचाओ, बचाओ यहाँ से, मैं बर्फ के नीचे दबकर जम जाऊंगी। तभी एक छोटा सा यूनिकॉर्न का बच्चा आसमान से आता है। धीरे धीरे वो यूनिकॉर्न बेबी घर के आंगन में बढ़ने लगता है। घर उसे बहुत ही पसंद आता है। टीना इतनी जोरों जोरों से आवाज कर रही होती है। टीना की तरफ वो बहुत प्यार से देखता है। इतना मासूम सा छोटा सा यूनिकॉर्न बेबी हंसते खिलखिलाते हुए टीना के पास पहुंच जाता है। धीरे धीरे करके वहां से वो बर्फ हटाने लगता है। टीना देखती है और वो बहुत खुश होती है। आ, हाँ हाँ, क्या ये यूनिकॉर्न है और वो मुझे बचाने आया है? हाँ, ये यूनिकॉर्न का बेबी है, कितना सुंदर है, ये तो बिल्कुल सपनों जैसा है, मेरा तो सपना सच हो गया।
ओ मेरे प्यारे से बेबी, तुम कितने प्यारे हो। Thank you मेरी जान बचाने के लिए। मैं तो बस सोच रही थी कि क्या तुम मुझे आसमान की सैर करा सकती हो। यूनिकॉर्न बेबी बहुत ही प्यार से टीना की तरफ़ देखता है और टीना जाकर उसके ऊपर बैठ जाती है। चलो, अब मुझे आसमान में बादलों के बीच उड़ा के ले चलो। ये मैं कितना ऊपर जा रही हूँ। वाह, ऊपर से तो अपना घर बहुत ही सुंदर लग रहा है। ओ my God, चलो और ऊपर और ऊपर। हाँ, बस ऐसे ही उड़ाते रहो मुझे आसमान में। कितना सुंदर लग रहा है सब कुछ। यहाँ से अपना तालाब भी बहुत प्यारा लग रहा है। <laughs> बहुत मज़ा आ रहा है। और ऊपर और ऊपर ले चलो मुझे बादल। अरे टीना, क्या तुम नींद में कुछ बोल रही हो? मम्मा, मैं सपना देख रही थी क्या ये? <laughs> तुम ना और तुम्हारे सपने, सोने दो मुझे।